नमस्कार प्यारे साथियों, एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल स्प्रेडिंग ज्ञान पर। और जैसा कि हर बार बोलता हूं, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। और जितनी बार आप यहां पे आएंगे आपको हर बार कुछ ना कुछ नई जानकारी मिलेगी। तो हम दोस्तों पढ़ रहे हैं राजस्थान का Art and Culture, और उसमें भी हम पढ़ रहे हैं राजस्थान के जो प्रमुख lokdevta हैं। हमने पंचवीरों के बारे में पढ़ लिया दोस्तों, और कल की क्लास में हमने वीर तेजाजी के बारे में भी पढ़ लिया है। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे राजस्थान के एक और प्रमुख lokdevta के बारे में, और वो है दोस्तों वीर कल्लाजी राठौड़। वीर कल्लाजी राठौड़, इनको दोस्तों आपको पता होगा चार हाथ और दो सर वाला देवता भी कहा जाता है। शेषनाग के अवतार भी ये माने जाते हैं। तो चलते हैं वीर कल्लाजी महाराज को प्रणाम करते हैं और आज की क्लास पे चलते हैं दोस्तों। वीर कल्लाजी महाराज का जन्म जो है वो कब हुआ था? 1544 ईस्वी में। कहाँ पे दोस्तों? 1544 ईस्वी में, अश्विन शुक्ल अष्टमी को, अश्विन शुक्ल अष्टमी अष्टमी को वीर कल्लाजी महाराज का जन्म हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो मेड़ता नागौर के अंदर। कहाँ पे? मेड़ता नागौर के अंदर सामियान गांव में। कहाँ पे? सामियान गांव में। नाम याद रखेगा, सामियान गांव के अंदर, सामियान गांव के अंदर मेड़ता नागौर के अंदर वीर कल्लाजी महाराज का 1544 ईस्वी में जन्म हुआ था। इनके पिता कौन थे? तो इनके पिता थे दोस्तों कौन? राव अचल सिंह। राव अचल सिंह दोस्तों इनके पिता थे। राव अचल सिंह इनके पिता थे। और मीराबाई, मीराबाई कृष्ण भक्त मीराबाई जो है इनकी बुआ थी। बुआ कौन थी इनकी? मीराबाई इनकी बुआ थी दोस्तों, ठीक है। चलिए, और इनकी माता का नाम था श्वेत कंवर। माता का क्या नाम था? श्वेत कंवर। इनकी पत्नी का नाम क्या था? कृष्णा देवी। क्या नाम था? कृष्णा देवी। दोस्तों वैसे तो इनकी शादी नहीं हुई, इसलिए कल्लाजी महाराज को बाल ब्रह्मचारी भी कहा जाता है। बाल ब्रह्मचारी भी इनको कहा जाता है, क्योंकि कल्लाजी महाराज की शादी ही नहीं हुई थी दोस्तों, शादी नहीं हुई थी, इसलिए बाल ब्रह्मचारी भी कहा जाता है। तो दोस्तों पत्नी फिर कहाँ से आ गई? अब बात मानने वाली सुनने वाले जो ये है कि ये पत्नी कैसे हुई फिर? तो दोस्तों क्या होता है, ये जो आपके कृष्णा देवी जी थी, कृष्णा देवी जी एक छोटी सी कहानी है, मैं सुना देता हूँ आपको। कृष्णा देवी जी शिवगढ़ जो थे दोस्तों, वहाँ की महाराजा राव कृष्णदास की राजकुमारी थी कृष्णा कंवर। शिवगढ़ जो दोस्तों वहाँ की राजकुमारी थी कृष्णा कंवर। शिवगढ़ पर क्या है, भीलों ने आक्रमण कर दिया। शिवगढ़ पर भीलों ने आक्रमण कर दिया। आपको पता होगा, अगर किसी ने बाहुबली पिक्चर देखी होगी तो जब बाहुबली और कौन सी दूसरी देवसेना, देवसेना बाहुबली वहाँ पे रह रहा होता है, तो देवसेना जब बाहु वहाँ पे वो एक पता नहीं कौन सी कास्ट आती है और जब हमला करती है, उसी तरह की एक कहानी है। शिवगढ़ पर जब भील आक्रमण करते हैं तो कल्लाजी और कृष्णा कंवर दोनों मिलकर बड़े ही चतुराई से और बहुत ही वीरता से भीलों का दमन करते हैं और युद्ध में दोनों उन भीलों को हरा देते हैं। दोनों एक दूसरे से काफ़ी प्रभावित होते हैं और दोनों एक दूसरे से शादी का वचन दे देते हैं, शादी का वचन दे देते हैं। शादी होती नहीं है, शादी का वचन देते हैं। तो शादी से पहले क्या होता है, शादी से पहले कहीं कहीं पर कुछ लोग बताते हैं कि जब कल्लाजी महाराज शादी के लिए चले गए थे और जब तोरण बांधते हैं या जब पोल मतलब तोरण बांधते हैं तो उस टाइम क्या होता है, उनको पता, उदय सिंह का मैसेज आता है, राणा उदय सिंह का मैसेज आता है कि चित्तौड़ पर अकबर ने आक्रमण कर दिया है। और कहीं पे ये नहीं मिलता, ये बोलते हैं कि शादी से पहले ही चित्तौड़ पर पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी के अंदर अकबर ने आक्रमण किया था। बाईस फरवरी को अकबर ने घेरा डाला था चित्तौड़ पर। तेईस फरवरी को चित्तौड़ के अंदर तीसरा साका हुआ था और चौबीस फरवरी को दोस्तों जब साका हो गया तो कहते हैं कि जो आपके राजपूत राठौड़ जो थे उन्होंने केसरिया बाना पहना और युद्ध के लिए कूद गए और उसी युद्ध में कल्लाजी महाराज चौबीस फरवरी को शहीद हो गए थे। तो ये भी एक कहानी है, परंतु इनकी शादी हुई नहीं थी, शादी हुई नहीं थी। पर जब कृष्णा देवी को यह मैसेज पता चलता है कि कल्लाजी महाराज शहीद हो गए हैं तो वो दोस्तों रुंडेला गांव पहुंचती हैं और रुंडेला गांव के अंदर दोस्तों क्या है, रुंडेला गांव के अंदर सती हो जाती है। रुंडेला गांव में कृष्णा देवी जो है सती हो जाती है दोस्तों। इसी वजह से इनकी पत्नी कृष्णा देवी ही मानी जाती है और इनका रुंडेला गांव के अंदर मंदिर है। ये एक छोटी सी कहानी थी। इनकी जाति कौन सी है, तो जाति राजपूत है। वंश कौन सा है इनका, तो वंश दोस्तों कल्लाजी महाराज का क्या है, राठौड़ है, वीर कल्लाजी राठौड़। ठीक है। गुरु कौन थे इनके, तो गुरु इनके थे योगी भैरवनाथ। क्या थे, पूरा नाम है इनका योगी आदित्यनाथ, मत लिख देना, योगी भैरवनाथ। कुल देवी कौन सी है, तो कुल देवी दोस्तों कौन सी है, नागणेची माता। कुल देवी कौन सी है, नागणेची माता है इनकी। इनकी छतरी कहाँ पे है, तो छतरी भैरव पॉल चित्तौड़गढ़ के पास है। ये देखिए बहुत ही प्यारी खूबसूरत छतरी है कल्लाजी महाराज की, भैरव पॉल चित्तौड़गढ़ में दोस्तों। और इस छतरी पे अश्विन शुक्ल नवमी को मेला लगता है, अश्विन शुक्ल नवमी को मेला लगता है। याद रखने वाली बात है, इनका जन्म हुआ था अश्विन शुक्ल अष्टमी को, परंतु मेला कब लगता है, शुक्ल नवमी को मेला लगता है दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं इनके उपनाम कौन कौन से हैं। तो इनके उपनाम दोस्तों क्या है, चार हाथ और दो सिर वाले देवता, शेषनाग के अवतार इनको माना जाता है, शेषनाग के अवतार इनको माना जाता है। इसीलिए दोस्तों इनकी मंदिर के अंदर काले पत्थर पे सर्प के रूप में इनकी पूजा होती है। अस्त्र शस्त्र के ज्ञाता, कल्याण, कम ध्वज या कम ध्वज भी लिखा मिलेगा आपको। बाल ब्रह्मचारी का बारे में मैं बता चुका हूँ। केहर, योगी और सिद्ध वैद्य, सिद्ध वैद्य भी इनको बोला जाता है क्योंकि जब दोस्तों जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं ये जयमल हैं, ये जयमल हैं। जब अकबर ने घेरा डाला था चित्तौड़ के किले पर और उसने कौन सी संग्राम, याद रखिएगा कौन सी संग्राम तोप चलाई थी, संग्राम तोप जब चलाई थी तो उस तोप में दोस्तों ये जयमल जो है घायल हो गए थे। घायल हो गए थे तो घायल जयमल को अपने कंधे पर बिठा करके, अपने कंधे पर जैसे बिठा रखा है और दोनों हाथों में तलवार दे दी और युद्ध लड़े थे। उसके बाद और ज़्यादा जब घायल हो गए तो ये उनका जयमल का जब उपचार कर रहे थे तो पीछे से किसी सैनिक ने, जो मुगल सैनिक था, उसने पीछे से हमला वार किया और उनकी जो सर है वो धड़ से अलग कर दिया था। तो इसीलिए दोस्तों ये सिद्ध वैद्य भी कहे जाते हैं। ठीक है, तो मानसिक रोगी, भूत प्रेत का निवारण आदि दोस्तों कल्लाजी महाराज के द्वारा किया जाता है, ऐसी मान्यता है। तो इस तरह दोस्तों जब ये युद्ध लड़ रहे थे तो इनके देखिए चार हाथ थे और दो सिर थे, इसीलिए चार हाथ और दो सिर वाले देवता भी कल्लाजी महाराज को माना जाता है। इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए, इनका प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पे है? तो इनका प्रसिद्ध मंदिर कौन सा है दोस्तों? सिमलवाड़ा डूंगरपुर में है। कहाँ पे? सिंग सिमलवाड़ा डूंगरपुर के अंदर, सिमलवाड़ा डूंगरपुर के अंदर इनका प्रसिद्ध मंदिर है। सर्वाधिक मंदिर इनके बांसवाड़ा में है। और प्रमुख पीठ दोस्तों कहाँ पे है? रनेला गांव चित्तौड़ में। प्रमुख पीठ रनेला गांव चित्तौड़ में है दोस्तों। ऐसा कहा जाता है कि उदय सिंह ने जो दोस्तों इनको रनेला गांव की जो है वो जागीर दी थी दोस्तों, रनेला गांव की जागीर दी थी। मूर्ति काले पत्थर पर सर्प के रूप में इनकी पूजा होती है और इनको अफीम और केसर का भोग जो लगाया जाता है दोस्तों, अफीम और केसर का भोग लगाया जाता है। I hope Kallaji महाराज से जितने भी कंटेंट था वो आपको मैंने प्रोवाइड करवा दिया है। अगर आपके पास कुछ और डिटेल है तो कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं आपके लिए लेकर आ जाऊँगा दोस्तों। जय Hind, bye bye, take care. Content अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं कल एक और देवता के साथ, lokdevta के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।